नमस्कार दर्शकों, प्रणाम मित्रों, हमारी YouTube channel अनुभवी पंडित में आप सभी का फिर से स्वागत है। आप सभी के समक्ष मैं काफी दिनों के बाद ये वीडियो प्रस्तुत कर रहा हूं। पिछले दो महीनों से दूसरे कार्यों में अतिशय व्यस्तता होने के कारण आ, वीडियो नहीं रख पाया, इसलिए क्षमा चाहता हूं। लेकिन आज दोबारा अपनी YouTube channel पे रेगुलर वीडियोस अपलोड करने का प्रयास करूंगा। किसी भी कार्य में जब रुकावट आ जाती है तो दोबारा उसको शुरू करने के लिए दो बारह दिन से बेहतर तो कोई दिन हो नहीं सकता। आज का दिन है दो बारह, सेकंड दिसंबर दो हज़ार बीस, दो बारह दो हज़ार बीस और बुधवार का दिन है। तो बुधवार का दिन वैसे भी किसी भी कार्य को दो बार करने की प्रेरणा देता है। तो आज का दिन दो बारह वाला दिन है, बुधवार वाला दिन है। तो हमारी YouTube channel में फिर से रेगुलर वीडियोस अपलोड करने के लिए बहुत ही शुभ दिन है। अभी साध्य योग भी चल रहा है और ग्यारह बजे के बाद, सवा ग्यारह बजे के बाद शुभ योग भी शुरू होने वाला है। तो आज से अपनी YouTube channel पे मैं विशेष सीरीज शुरू करने जा रहा हूं और वो है, मैं प्रयास करूंगा हर रोज आपके लिए कोई अच्छी प्रेरणादायक कहानी व सुविचार लेकर के आऊं। साथ ही हर रोज के पंचांग के विषय में आपको जानकारी दूं और उस पंचांग के अनुरूप ज्योतिष ज्ञान आपको क्या सलाह देता है, आज के लिए क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या हो सकता है, इस विषय में मैं बात करूंगा। तो सबसे पहले शुरू करते हैं आज की प्रेरणादायक कहानी या सुविचार से। हालांकि पिछले दो महीनों में मैं अपने आ, जो भी दर्शक मेरे साथ व्हाट्सएप पर जुड़े हुए हैं उन्हें व्हाट्सएप पर मैं हर रोज सुविचार या कहानी या थॉट्स, कोटेशंस वो भेजता रहा था। तो कल हमने व्हाट्सएप पर जो सुविचार या विशेष कोटेशन भेजा था उसी के कंटिन्यूएशन में आज की बात मैं करने जा रहा हूं। तो कल हमने बताया था कि आ, कैसे परिस्थितियां ऐसी आती है कि हमें अपनी सच्चाई, अपनी ऑनेस्टी सिद्ध करनी पड़ती है। हमारे दिल में, हमारे मन में क्या है वो हमें सामने वाले को दिखाना पड़ता है, क्योंकि ये झूठ का जमाना है। तो झूठ के जमाने में सच्चाई को ही अपने आप को सिद्ध करना पड़ता है, वरना तो हर कोई झूठ का सहारा लेकर के चलता है। लेकिन अक्सर इस दुनिया में लोग अपने अंदर की बात, अपने दिल की बात सामने वाले को बता नहीं पाते हैं। बहुत ही कम लोग होते हैं जो अपने अंदर की बात पूरी तरीके से बता पाते हैं। अदरवाइज ज्यादातर लोग इतना ओपन माइंडेड होने की बात करते हुए भी ओपन माइंडेड नहीं हो पाते, दिल की बात खुल के नहीं कह पाते हैं, चाहते हुए या अनचाहे।
तो फिर कैसे तो फिर कैसे हम सामने वाले को समझ सके, कैसे हम वो परख शक्ति सामने वाले को परख सके। तो उसके ऊपर आज मैं एक छोटी सी बात बताने जा रहा हूं। जैसे हम सभी जानते हैं, कोई भी चीज, जैसे आ, हम सुबह शुरुआत करते हैं ब्रश करने से, तो टूथपेस्ट हम खोलते हैं ट्यूब, उसको हम प्रेशर देते हैं। जब प्रेशर देते हैं तो उसमें से पेस्ट निकलता है, है ना। तो किसी भी चीज के अंदर जो होता है क्या है वो जानने के लिए प्रेशर करो, बाहर आ जाएगा, सिंपल सी बात है। तो सामने वाले व्यक्ति के दिल में मन में क्या है हमारे लिए, या कोई भी बिजनेस डीलिंग्स है, कोई भी पर्सनल रिलेशनशिप है, सामने वाले के दिल में मन में क्या है, वो बोल कुछ रहा है, कर कुछ रहा है, क्या है समझ में नहीं आता कई बार। तो प्रेशर या फिर डिफिकल्ट सिचुएशंस, बहुत सारे कोटेशंस में आप सभी ने सुना होगा, देखा होगा, मुश्किल के समय में सच्चा दोस्त कौन है वो पता चलता है। तो जब प्रेशर आता है, सिचुएशंस डिफिकल्ट होती है, उस समय जो रिएक्शन आता है उसी रिएक्शन से पता चलता है कि सामने वाले के अंदर, दिल के अंदर, मन में क्या है। लेकिन अभी कलयुग चल रहा है, इस कलयुग में कोई कितना भी अच्छा आपका क्लोज रिलेटिव हो, फ्रेंड हो, ज्यादा प्रेशर डालेंगे तो क्या होगा, लड़ाई झगड़ा हो जाएगा, क्योंकि कलयुग कलह युग है, तो कलह तो होना स्वाभाविक है। तो अगर कोई गुस्सा हो जाता है, कोई एनॉय हो जाता है, कोई परेशान हो जाता है प्रेशर से या ज्यादा ये से, तो उसका मतलब कोई दूसरा नहीं है, मतलब यही है पिछले बहुत सारे जन्मों में इस कलयुग में जन्म लेते लेते हम सभी के अंदर वो कलह के संस्कार कहीं ना कहीं तो भरे पड़े हैं, तो वही बाहर आ जाते हैं। लेकिन जब वो कलह शांत हो जाता है, जब मन शांत हो जाता है फिर से, तो उस वक्त क्या इमोशन, उस वक्त क्या रिस्पॉन्स आता है, तो उसके बेस पे पता चलता है कि सच में सामने वाले के दिल में, सामने वाले के मन में हमारे लिए या इस डीलिंग के लिए क्या है। लेकिन कई बार हम देखते हैं कि पहला रिस्पॉन्स वो गुस्सा, वो एनोइंग नहीं होता, पहला रिस्पॉन्स ही पीसफुल होता है, एक ठहराव सा होता है। तो ये वो लोग होते हैं कि जिन्होंने अपने अंदर अपने अंदर वो शांति, वो शक्ति, वो मैच्योरिटी को बहुत अच्छे से भर के रखा हुआ है, कुट कुट के भर के रखा हुआ है। तो आप प्रेशर डालेंगे तो इतना तुरंत वॉलेटाइल नहीं हो जाएंगे, शांति से रिस्पॉन्स करेंगे। तो ये बहुत ही अच्छे लोग हैं, आप लकी है अगर आप इन लोगों के साथ कार्य कर रहे हैं। कुछ लोगों का रिस्पॉन्स कैसा होगा, वो साइलेंट तो होंगे लेकिन पीसफुल नहीं होंगे। वो आपसे शायद बात करना बंद कर दे, आपकी बातों को जवाब देना बंद कर दे, बहुत दिनों तक आपसे कोई कांटेक्ट ना रखे। तो यहां पर समझना चाहिए कि यहां पर ईगो है, यहां पर सेल्फ ऑब्सेशन है। तो जहां पर ईगो सेल्फ ऑब्सेशन है तो ये आपको पता चल जाएगा सामने वाले के अंदर क्या है, कि वो रिलेशन को ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं या सेल्फ ऑब्सेशन, माने अपने आप को ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, ईगो को ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। तीसरा होता है कि जब प्रेशर देते हैं तो सामने वाला व्यक्ति फुट पड़ता है, रो पड़ता है, इमोशंस हावी हो जाते हैं। तो ये वो निशानी है कि उस आत्मा के अंदर बहुत सारा दर्द, उसके दिल में बहुत दर्द, बहुत दुख भरा पड़ा है, इमोशंस भरी पड़ी है। तो ज्यादा प्रेशर देने से, शुरुआत में थोड़ा प्रेशर देने से तो थोड़ा एग्रेसिव रिस्पॉन्स आएगा, लेकिन उसके बाद वो आ, शायद ज्यादा इमोशनल हो जाए। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि आ, सामने वाला व्यक्ति इमोशनल है और उसके दिल में क्या है वो आपको वो इमोशनल बर्स्ट आउट में पता चल ही जाएगा, वो बोल ही देगा, है ना। और कभी कभी क्या है कि सामने वाला व्यक्ति एक अलग लेवल पे है, आप उस पे प्रेशर डालोगे तो उल्टा वो आपको आ, आपके लिए केयरिंग और आपके लिए आ, अच्छे वर्ड्स आपको देगा, कोई वर्ड्स ऑफ विजडम ढूंढ के लाएगा, कोई सुविचार ढूंढ के लाएगा, कोई अच्छे अच्छे थॉट्स ढूंढ के लाएगा कि वो थॉट्स पढ़ के, वो सुविचार पढ़ के आपके दिल का बोझ हल्का हो जाएगा, आप जिस मेंटल कंफ्यूजन से गुजर रहे हैं वो दूर हो जाएगा। तो इस प्रकार से भी आ, अच्छे सुविचार, अच्छे थॉट्स ढूंढ के लाएंगे आपके लिए, जो आपको फ्रेश कर देंगे। और तो यहां पर आपको समझ में आएगा कि सामने वाला व्यक्ति बहुत ही आ, अलग लेवल पे है, हायर लेवल पे है उसका कॉन्शियसनेस। तो ऐसे लोगों के साथ आ, काम करना, आ, बने रहना बहुत ही अच्छा होता है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि आप उनको प्रेशर करोगे या आप उनको बुरा भला बोलोगे या कुछ भी करोगे, वो सामने से आपको हमेशा प्यार भरी बात करेंगे, मीठी बातें करेंगे और केयरिंग बातें करेंगे। तो यहाँ पर दो चीज हो सकती है।
अगर वो मिठास बाहरी मिठास है, दिखावे का है, तो सावधान हो जाइए क्योंकि वो स्वार्थी हो सकता है। लेकिन अगर वो आ, मिठास, वो प्यार भरी बात वो दिल से निकलती है, वो तो समझ में आ जाता है कि कौन सी बात दिल से निकल रही है, कौन सी बात दिमाग से निकल रही है। तो आप लकीएस्ट हो कि आपको कोई ऐसा व्यक्ति मिला है कि आप अगर गुस्सा हो जाओ तो वो सामने गुस्सा नहीं करेगा, वो आपको प्यार करेगा। आप अगर पार्टनरशिप में बिलीव नहीं कर पा रहे हो तो भी ऐसा पार्टनर अगर आपको मिल जाता है तो चाहे आप उसके साथ कामकाज कर रहे हैं, चाहे रिलेशन में है, तो ये आपके लिए ऊपर वाले का ब्लेसिंग है कि वो आपको समझता है, आपकी केयर करता है, आपको प्यार करता है। तो दिल में, सामने वाले के दिल में, सामने वाले के मन में क्या है उसको समझने के लिए कोई भी पैची टाइम, कोई भी डिफिकल्ट टाइम या प्रेशर का टाइम ये यूजफुल होता है और उससे ये हमें पता चल जाता है सामने वाले के मन में, दिल में हमारे लिए क्या है। तो ये था आज का आ, सुविचार कहो या प्रेरणादायक बात कहो या इंसाइटफुल विजडम कहो। अब आज के पंचांग की बात करते हैं। आज सेकंड दिसंबर है। हम सभी जानते हैं शक संवत के अनुसार शर्वरी संवत्सर चल रहा है, विक्रम संवत के अनुसार प्रमादी संवत्सर चल रहा है, कार्तिक मास चल रहा है। आज चंद्रदेव मिथुन राशि में गोचर कर रहे हैं और मृगशिरा नक्षत्र में सुबह साढ़े दस बजे तक रहेंगे। उसके बाद आर्द्रा नक्षत्र जो राहु का नक्षत्र है उसमें प्रवेश करेंगे। तो फिर से सभी को सावधान रहना है, राहु के नक्षत्र में चंद्र का प्रवेश हो रहा है आर्द्रा नक्षत्र में सुबह साढ़े दस बजे के बाद। तो मन में आ, अलग अलग प्रकार के विचार, व्यथित करने वाले, द्रवित करने वाले, भ्रमित करने वाले विचार आना स्वाभाविक है, लेकिन उससे बचना चाहिए। सूर्यदेव वृश्चिक राशि में भ्रमण कर रहे हैं अनुराधा नक्षत्र में, और उसके बाद शाम को पौने सात बजे के बाद सूर्यदेव ज्येष्ठ नक्षत्र में भ्रमण करेंगे। अभी सुबह सवा ग्यारह बजे तक साध्य योग चल रहा है। जो भी कार्य आप करेंगे सुबह सवा ग्यारह बजे तक उसमें सिद्धि मिलना बहुत ही सहज होगा। और उसके बाद सवा ग्यारह बजे के बाद शुभ योग शुरू होने वाला है, तो ये भी अच्छा समय है, इसमें भी कोई भी शुभ कार्य अच्छे से आप कर सकते हैं।
आज का जो दिशाशूल है वो उत्तर दिशा का है, इसलिए अगर आप कोई भी लंबी यात्रा उत्तर दिशा में करने का सोच रहे हैं तो आज के दिन ना करें, ये आपको ध्यान रखना है। आज का अग्निवास शाम को साढ़े छह बजे तक पाताल में रहने वाला है, तो अगर कोई होम हवन वगैरह करना है तो साढ़े छह बजे तक ना करें। साढ़े छह बजे के बाद अग्निवास पृथ्वी पे होगा, तो उसी वक्त अगर कोई होम हवन यज्ञ करना है तो वो उचित रहेगा। तमिल योग की बात करें तो सुबह साढ़े दस बजे तक अमृत योग है, तो वो भी आ, अच्छा समय है। मिथुन राशि में चंद्रदेव का आज भ्रमण है, उसके अनुसार अगर मैं बात करूं ज्योतिष के अनुसार आज का दिन कैसा रह सकता है, तो विशेष तीन राशि वालों को सावधान रहने की आवश्यकता है। एक है कर्क राशि, दूसरी है वृश्चिक राशि और तीसरी है मकर राशि। कर्क राशि वाले लोगों को शारीरिक पीड़ा, बीमारी या आर्थिक नुकसान, इन सब बातों के प्रति सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि चंद्र मिथुन राशि में है। वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए आ, वाद विवाद से बचना चाहिए। आ, कोई भी कार्य में आ, रुकावट आ सकती है, परेशानी आ सकती है, तो उससे बचना चाहिए। और मकर राशि वालों की बात करूं तो मकर राशि वालों को छोटी छोटी बात में मन मुटाव या डिसएग्रीमेंट या अपने पार्टनर के साथ लड़ाई झगड़ा या इन सब बातों से बचना चाहिए। तो इन सब बातों से बचने के लिए क्या करना चाहिए? इनसे बचने के लिए आपको भगवान शिव की उपासना, भगवान शिव को याद, विशेष रूप से सोमनाथ महादेव, क्योंकि वो चंद्रदेव हैं, चंद्र ने ही सोमनाथ महादेव की स्थापना की थी, तो उनको याद करना चाहिए। ओम सोमेश्वराय नमः मंत्र की एक माला आप कर लीजिए तो आपके लिए शुभ होगा। तो जिनकी भी आ, कर्क राशि है, वृश्चिक राशि है या मकर राशि है, जब भी चंद्रदेव मिथुन राशि में भ्रमण करते हो तो विशेष रूप से इनको सुबह ओम सोमेश्वराय नमः की एक माला कर लेनी चाहिए। तो ये था आज का ज्योतिष हमें क्या सावधानी दे रहा है, aaj ka panchang और आज का सुविचार। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, इसके प्रति आपके जो भी सुझाव हो, प्रतिभाव हो, वो अवश्य दीजिएगा। इस वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए और इसको शेयर भी अवश्य कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।